अच ऐसा जुगाड जिने देखकर आपका भी सर चक्कर आने लगेगा और सोचेंगे कि ये कैसे कोई कर सकता है नमबर एक भाई साब अपने जिंदगी में हैर स्टाइल तो बहुत देखा पर ऐसा हैर स्टाइल आज तक कभी नहीं देखा मतलब अपने कार के उपर निली बती लगाओ या न लगाओ लेकिन अपने सर के उपर जुरू लगा सकते हो नमबर दो अगर हम जुगाड की बात करें तो क्योवल हमारे इंडिया में नहीं हमारे प्रोसी देश चीन में भी बहुत है आप देख सकते हैं कि इस वीडियो में ये क्या मस्त जुगाड लगाया है इस औरत का तो जिन्दगी ही बन चुकी है जो देखने में भी काफी मस्त लग रहा है नमबर तीन आपने भी कभी न कभी आश्ट्रेज की फार्मिंग देखी होगी और उसमें से उसके अंडे को बाहर निकालना बहुत मुस्किल होती है पर इस बंदी ने क्या मस्त जुगाड लगाई है जिससे कि ये काफी आसानी से अंडा निकाल सके नमबर चार ये तो गजब का जुगाड है आप देख सकता हो इस बिडियो में इस बंदी ने क्या मस्त जुगाड लगाई है इस पे तो ये चल तो सकती है पर कहीं ठक जाती है तो इस पे बैठ भी सकती है देखने में तो काफी फ़नी लग रहा है पर है मश्ट जुगाड आपकी क्या राय है इसके नीचे आप कमेंट में जरूर लिखकर बताना है नमबर पाथ जुगाड शरीफ जैसे कि इस बंदे ने किया है मतलब बैकुन क्लिनर को गजब तरीके से कामे लिया है हम लोग तो बैकुन क्लिनर को घर की सफाई में ही करते हैं लेकिन इस बंदे ने तो इसका क्या हिसाब जुगाड लगाया है जिसके लिए तो एक लाइक जुरू बंता है जिन्हें किस्मत वाले ही लोग देख सकते हैं जानेंगे आज के विडियो में बर एक आई आई लिमर मेगागासकर में पाये जाने वाला एक अजीब और दिवचस्प जानवर है इसकी कई खास्यत है इसे बाकी लिमरों से अलग बनाती है आई आई की सबसे खास विशेस्ता है लंबी और पतली मध्य अंगली है यह अंगली बाकी अंगलीों से दो गुनी लंबी होती है और बहुत पतली होती है यह अंगली किसी तार की तरह लचीली होती है इनकी सुनने की शमता बहुत अधिक होती है यह जमीन के अंदर छीपे ये वाला लचीले बान स्पेसी जानवर है इसके पिछे की ओर लंबे पैर होते हैं जो पेड़ों पे चड़ने के लिए मदद करते हैं और एक लंबी पूँच जो संतूलन में सायता करती है इसका लचीला सरीर और तेज पंजे सिकार करने का अनुमती देता है फोसा पानी में तैरता भी है और कभी-कभी पानी में सिकार भी करता है तीन नंबर गेरे नुक गेरे नुक एक दुबला पतला हिरनुमा जीव है या पुर्वी अफरीका में पाया जाता है इसकी खास विसेस्ता इसकी लंबी गरदन होती है जो पेड़ों के टहनियों से फूल और पतिया खाने में मदद करती है गेरे नुक की गरदन की लंबाई उसके सरीर के आधे होती है नंबर चार हेलमेटेड हारनबील हेलमेटेड हारनबील धनेश के नाम से जाना जाता है दच्छिपूर एसिया के जंगल में पाये जाने वाला एक बहुत बड़ा पक्छी है यह अपने विसाल चोंच और उसमें टोपी जैसा बना संदचना के लिए परसीद है चोंच के उपर एक खोखला होता है जो हड़ी से बना होता है यह पक्छी अपने आवाद से पेड़ता खोखला होना पता लगा सकती है यह पेड़ों के छेदों में ज्यादा रहते है नंबर पांच जबीरू जबीरू एक बड़ा और खुबसूरत सारस है जो दच्छ अफिरिका के गर्म इलाकों में पाय जाता है इसका सरीर सफेद होता है लेकिन गर्दन और सर कला होता है इसकी चूच बड़ी और लाल होती है जिसके बीच में एक काली पट्टी होती है इसके लंबे पै लाइक करके और वीडियो के लाइक कर दो मीत हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यापाइब